Hello everyone, जैसा हमने last video में symmetric figure में square count करे थे, आज हम non-symmetric figure में square count करेंगे symmetric figure क्या थी? जिसमें row और column equal थे और non-symmetric figure क्या होती है? जिसमें row और column equal नहीं होते non-symmetric figure row not equal column जो हमारे पास figure हैं, इसमें कितनी 4 column है और 3 row है तो इसमें row column equal नहीं है इसकी क्या sort trick होती है? चलो देखते हैं सबसे पहले क्या करेंगे? इसमें भी numbering करेंगे numbering 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 अब इसमें square count करने के लिए हमें क्या करना है? सबसे पहले जो row है और column है उनकी multiply कर लेंगे कितने 4 column है और 3 row है 4, 3, 2, 12 अब हमें तब तक multiply करनी है इन में से 1, 1 subtract करेंगे और तब तक multiply करेंगे जब तक 1 ना आ जाए तो 4 में से इन में से दोनों में से 1, 1 subtract कर दो 3 into 2, 6 और 2 into 1, 2 अब हमारा यहां पर बन आ चुका है हमें तब तक ही करनी है जब तक किसी में 1 आ जाए अब हम इनको add कर लेंगे कितने हुए यह हुए हमारे 20 तो total इस figure में कितने square है 20 ऐसा ही second देखेंगे इसमें भी सबसे पहले numbering करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4 तो क्या करना हमें सबसे पहले row column की multiply कर लो 5 into 4, 20 अब इसमें भी बनवन सब्टेक्ट करो और multiply करते रहो 4 into 3, 12 3 into 2, 6 और 2 into 1, 2 तो कितना आया यह? 40 तो total हमारे इसमें कितने square है 40 यह square count करने की बहुत ही अच्छी trick है वीडियो पसंद आए तो like करना और channel को subscribe करना